आज हम लोग देखेंगे वो facts जो हमें आईनस विक्रांत के बारे में जानने चाहिए साथी साथ इंडियन नेवी के इंडियन जनाइजिशन में यानि कि उसके स्वधेशी करण में क्या वो challenges है जो हम face कर रहे हैं वो भी हम लोग देखेंगे तो आई शुरू करते हैं आईनस विक्रांत क्या है तो ये प्रधान मंत्री मोदी जी से ही सुन लेते हैं आईनस विक्रांत क्या है विक्रांत विशाल है विराठ है विहंगम है विक्रांत विशिष्ट है विक्रांत विशेद भी है विक्रान्त केवल एक युद्ध पोत नहीं है ये 21 सदी के भारत के परिश्रम, प्रतीभा, प्रभाव और प्रतीबद्धता का प्रमान है I.N.S. विक्रान्त 17 एर्स लग गए टोटल कंस्ट्रक्शन और टेस्ट को लगा करके तब जाके ये कमीशन हो पाए है और ये डिजाइन किया था नेवी के ही इन हाउस वार्शिप डिजाइन ब्यूरो डवलू डीबी और इसको बनाया था कोचीन शिप्यार लिमिटेड ने और ये जो विक्रान्त है इसकी लेंथ है 262 मीटर्स और इसका जो फुल डिस्प्लेस्मेंट है जो कि कहीं जादा है इससे पहले वाला जो विक्रान था जिसको स्क्राइब कर दिया है चौधा में हमने एक्चली जो इससे पहले वाला विक्रान था इसकी फोटो आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे इसका सर्विस टाइम था 1961 से लेके 1997 तक चेक है और जो इंडिया पाकिस्तान का जो वार हुआ था इस्ट पाकिस्तान वाला उसमें बहुत मेजर नेवल ब्लॉकेड इसने क्रियेट किया था और यह जो पुराना वाला जो विक्रान था यह एक्चुली हमने युनाइट किंडम से लिया था 1957 में इसका मतलब पहले इसको बोला करते थे HMS हरकुलीस है ना और यह जो है बाद में 1997 में डीकमिशन हो गया उसके बाद में यह जो एक शिप डेकिंग कंपनी को बेच दिया एक्चुली यह दो ओलंपिक लेवल के जो स्विमिंग पूल से उसके बरावर उसका साइज है और इसको फ्लोटिंग सिटी भी बोलते हैं क्योंकि इसमें 18 तो फ्लोर्स हैं 14 तो डेक्स हैं और 2300 के आसपास जो हैं कमपार्टमेंट से पंदरा सो से लेके सतरा सो जो सेनिक जो हैं वो इसमें आ सकते हैं 16 बेड का तो हॉस्पिटल है इसमें और 250 टैंकर्स जो है वो फ्यूल के इसमें आ सकते हैं यह इसकी मतलब खासियते होगी मोटी-मोटी एक और मेजर चेंज हुआ है वो यह कि इंडियन नेवी का फ्लैग जो है वो चेंज हो गया है पहले यह काला फ्लैक था जिसमें रेड क्रॉस था और बीच में एंबलम था इसको सेंट जॉर्ज का क्रॉस कहा करते थे और अब जो है वो नया ब्लू कलर का ऑक्तागोनल शेप का है जो की माराथा रूलर छत्रपती शिवाजी महराज की जो सील थी उससे इंस्पायर्ड है तो यह एक बड़ा चेंज आईए इसी पर आपको एक छोटी से क्लिप और सुनवाते हैं अब तक भारती नवसेना के द्वज पर गुलामी की पहचान बनी हुई लेकिन अब आज से छत्रपती सिवाजी महराज से प्रेरी नवसेना का नया ध्वज समंदर और आसमान में लहर आए देखे लिए अब बात करें तो सबसे नंबर वन पर आता है इंपोर्ट पर डिपेंडेंसी हैं हम अभी भी कॉंपोनेंट्स और सबकॉंपोनेंट्स वह वह हम इंपोर्ट ही करते हैं दूसरा चाइना का जो इंफ्लूइंस बढ़ रहा है जो भी लिट्टरल कंट्री जह है जो कि हमारे लिए चैलेंज है रिसेंट्ली हमने देखा कि हमबन टोटा पोर्ट पे उसने अपना एक वैसल भी डेप्लॉइ कर दिया दूसरा हमारा यह जो कॉस्ट और टाइम है यह हमारा ज्यादा लगता है तीसरा एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह कि हमारे पास जो सब को जो भी डिफेंस अक्रसाइज होंगी वो ठेक है कोई नया डिफेंस एक्विप्मेंट आया है तो वो तो इस तरह की डेवलब्मेंट्स पे वो नज़र रखनी चाहिए जैसे यह क्वेस्टन है कि विच वन दो फॉलोइंग इस बेस्ट डिस्क्रिप्शन आइनस अश्ट धारिनी देट वास इन यूज रिसेंट्ली उस समय यूज में था ठेक है तो चार आप्शन्स दिये थे क्या है यह एंफीबियस वार्शिप है न्यूक्लियर पावर सब्मरीन है तो यह टोर्पी